कि पूर्भी ब्यूटेंट फैसन में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पल चौधरी आज मैं बात करूंगा गर्मी में पिंपल्स से छूटकारा दिलाएंगे यह हमारे तीन टिप्स आप भी ट्राई करें और मुझे उम्मीद है कि आप हमारे इस टिप्स से पूरी तरह सटि तो आए शुरू करते हैं गर्मी के मौसम का बुरा असर इसकीन और बालों पर पड़ता है तोचा मुर्जाहिवी नजर आने लगती है ज्यादा पसीना आने के कारण तोचा इंफेक्शन का सिकार हो जाती है इंफेक्शन के कारण तोचा में पिंपल्स नजर आने लगते है ऐसा नहीं है कि केबल बड़ों में ही यह समस्या होती है छोटे बच्चों को भी गर्मी के दिनों में पिंपल्स परिशान कर सकते हैं आप भी इस समस्या से जूज रहें तो चिंता ना करें हम आपको बताने जा रहे हैं तीन टिप्स इंटिप्स के मदद से गर्मी के दिनों में एकनिकी समस्या से छूटकार आपा सकते हैं गर्मी का मौसम तोचा की समस्या बढ़ा देता है इस मौसम में पेट में कभज ब्लॉटिंग आदि समस्या भढ जाती हैं पाचनत अंत्र बिगणने के कारण चीरे पर एक लिखने नजर आने लगते हैं मैं जो टिप्स शेयर करने जा रहा हूं वे परंपरी के तौर पर सालों से इस्तेमाल किये जाते रहें तो चलिए देर कैसी जानते हैं पिंपल्स का इलाज करने का घर रिलू टिप्स है तो पहला है सौफ का सर्वत पिये गर्मी के दिनों में पिंपल्स से बचने के लिए आप सौफ के सर्वत का सेवन करना चाहिए सौफ का सर्वत पिने से औरल हाईजिन बेतर होता है पाचन तंद्र को मजूद बनाने में मदद मिलती है गर्वी में ब्लोटिंग कब्ज जैसी समस्याओं से छुटकरा मिलता है खाने को पचाने के लिए ज्यादा तर रिस्तरा में खाने के बाद सौफ खाने के लिए दिय जाता है और हमारे गुजरात में तो सौफ का सर्वत पीने का चलन भी है वहां तापमान ज्यादा होता है ऐसे में शरीर को ठंडा रखने के लिए बाहर से आये लोगों को सौफ का सर्वत पिलाया जाता है इससे बर्याली सर्वत भी कहते हैं सौफ का सर्वत बनाने के लिए सौफ को पानी में डालकर उबालने उसमें चीनी मिलाएं जब मिश्टन ठंडा हो जाए तो उसे फ्रीज में रख कर ठंडा कलनें सर्वत तेयार है इसे रोज एक गलस आप पी सकते हैं या आपके फेमिली मेंबर को आप पिला सकते है या फेमिली फ्रेंड में प्ला सकते हैं कि दूसरा है खस की जड़ का पानी कि खस को बेटिवर नाम से भी जाना जाता है यह खुश्बू घास का कुच्छा होता है अपने पूराने कूलर में खस को देखा होगा जो जालियों में लगा रहता था अभी तो सब जगे इस ही लग गए अभी तो जरूरत नहीं है पहले ऐसा गाउं में अपना कूलर में जो घर के अंदर लगते थे इससे बने पर्दों का इस्तेमाल घरों में ठंडी हवा के लिए किया जाता है पिंपल्स की समस्या को दूर करने में उससे बचने के लिए खस की जड़ का पानी पीना चाहिए खस की दो-तिन जड़ लें और उसे पानी की बोतल में मिला दें तीन घंटे के लिए खस को पानी में रहने दें, फिर उस पानी का सेबन कर सकते हैं, आप खस को पानी में तीन दिन तक रख सकते हैं, तीन दिन बाद खस को धूप में सुखा कर एक बार और इस्तिमाल करें, इसके बाद अगले बार ताजा खस का ही प्रियोग करें, बचे हुए खस को फेके ने उसे तोचा पर इसक्रब के तोर पर इस्तिमाल कर सकते हैं जिन लोगों को बैक एकने या फिर पूरे सरीर पर दानों की समस्या होती है उन्हें खस को इसक्रब की तरह इसक्रब के रूप में इस्तिमाल करना चाहिए है हमारा अगला आईडिया है चंदन के पानी से इस्थनान करें पूराने समय में लगवग हर घर में चंदन पाया जाता था मैंने भी अपनी दादा जी के साथ मिलकर कई बार चंदन तयार किया चंदन में थोड़ा पानी मिला कर इसका लेप बनाया जाता है चंदन बनाने की पिक्रिया किसी meditation से कम नहीं है यह चंदन का लेप पानी में मिला करके इसनान करने से pimples की समस्या दूर हो जाती है इससे शरीर को ठंडग मिलती है चंदन में anti-inflammatory good होते हैं जिससे pimples में होने वाले दर से चुटकारा मिलता है चंदन में antiseptic good भी होते हैं जिससे तोचा में संक्रमण दूर होता है और मुहसों में Susan को कम करने के लिए चंदन फायदेवन माना जाता है तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको काशा लगा अगर हमारे वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो अपने family और फ्रेंड में share करें और चैनल आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं कहें तो चैनल को सब्क्राइब कर लें और बेल आइकोन की घंटी बजा दें जिससे हमारे सभी आने वाले वीडियो सबसे पहले आपको मिलें धन्यवाद